नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में हम बात करेंगे कि भारत में हुई 5G service की एंट्री, इन देशों में हो रहा 6G तकनीक का इस्तेमाल, नार्वे में 7G की इंटरनेट स्पीड है। तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले ताकि हर रोज़ आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सकें। 5G तकनीक हाई स्पीड इंटरनेट सर्विस का वादा करती है और इसकी मदद से यूज़र किसी फिल्म को महज कुछ सेकंड में ही डाउनलोड कर सकते हैं। दुनिया के कई हिस्सों में इसकी शुरुआत भी हो चुकी है। त्योहारों से पहले और नवरात्र में विशेष मौके पर देश को नई सौगात मिली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली के प्रगति मैदान में 5G सेवाओं की लॉन्चिंग कर दी है। ये भारत के लिए खास पल है। भारत ने टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में नए युग में प्रवेश किया है। मोबाइल प्रौद्योगिकी का विकास इस हद तक तेज़ी से बढ़ रहा है कि हम इंटरनेट की उन पीढ़ियों के बारे में बात करने लग गए हैं जिन्हें 20 साल तक सुलझाया नहीं जा सकेगा। दूसरे शब्दों में कहें, हम अभी भी 5G परिनियोजित कर रहे हैं और लोग 6G और 7G के बारे में सोच रहे हैं, जिसमें 6G नेटवर्क पर दुनिया भर की कई बड़ी कंपनियां काम कर रही है। दावा किया जा रहा है कि 2035 तक 6G एक वास्तविकता बन जाना चाहिए, जिसका अर्थ है कि लोग इसका उपयोग करना शुरू कर देंगे। चीन में 6G की सफलता के बारे में पहले से ही कुछ खबरें हैं। 5G, 6G, 7G के बीच सेलुलर वायरलेस जनरेशन गति, सिस्टम आकृति और प्रौद्योगिकी परिवर्तनों को संदर्भित करता है। प्रत्येक पीढ़ी में कुछ मानक क्षमताएं, नई विशेषताएं आदि होती हैं जो इसे पिछले वाले से अलग करती है। किन देशों में है 6G तकनीक? 6G नेटवर्क में डाटा डाउनलोड की स्पीड 1000 जीबीपीएस तक पहुंच सकती है। 6G नेटवर्क में आप 6जीबी की मूवी को मात्र 51 सेकेंड में 1000 मेगाबाइट्स प्रति सेकंड के हिसाब से डाउनलोड कर सकते हैं। दुनिया भर की कई बड़ी कंपनियां 6G नेटवर्क पर काम कर रही हैं, जैसे कि सैमसंग, एलजी, हुवैई ने 6G तकनीक पर काम करना शुरू कर दिया है। माना जा रहा है कि 6G नेटवर्क को 2020-30 तक दुनिया में लॉन्च किया जा सकता है। 6G की उच्च आवृत्तियां तेजी से नमूनाकरण दरों को सक्षम करेंगी और पर्याप्त थ्रूपुट और उच्च डेटा दर प्रदान करेंगी। उप मिमी तरंगों और सापेक्ष विद्युत चुंबकीय अवशोषण दर को हल करने के लिए आकृति चयनात्मकता के संयोजन से संभावित रूप से वायरलेस सेंसिंग तकनीक में प्रगति हो सकती है। 7G क्या है?
दुनिया में एक ऐसा भी देश है जहां इंटरनेट स्पीड 7G और 8G की स्पीड पर उपलब्ध है। अभी तक तो 5G को सबसे अच्छा नेटवर्क माना जा रहा है, लेकिन नॉर्वे में 7G की भी सुविधा उपलब्ध है। इसके अलावा कई देश इसे लागू करने जा रहे हैं। बहुत अधिक बैंडविड्थ, लगभग गैर मौजूद विलंबता और सार्वभौमिक एकीकरण की आवश्यकता को 7G द्वारा पूरा किया जाएगा। 7G नेटवर्क की स्पीड 11 गीगाबाइट प्रति सेकंड होगी, जो एक औसत यूज़र के लिए काफ़ी हाई स्पीड है। ये सर्विस 4G और 5G के मुकाबले काफ़ी महंगा होगा, जिसके लिए यूज़र को काफ़ी रकम चुकानी होगी। 7G mobile network phone. 7G के फ़ायदे ये होंगे। इन फ़ायदों को देखते हुए कई देश पहले ही 7G पर रिसर्च कर रहे हैं। आगे चलकर इसी के आधार पर मोबाइल फ़ोन भी विकसित होंगे, जिनमें डीप लर्निंग, डेटा एनालिटिक्स का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर किया जा सकेगा। व्यवहारिक तौर पर देखें तो अभी 7G या 8G पर काम शुरू नहीं हुआ है, बस रिसर्च चल रहा है। नॉर्वे को छोड़कर दुनिया के किसी भी देश में 7G या 8G इंटरनेट स्पीड नहीं है। यह सेवा हमारे बीच कब तक आएगी कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे विस्तृत जानकारी। जुड़े रहिए प्रभासाक्षी के साथ।